लेबलान के इस बुल्ला लड़ाकों ने इसराइल के किरियाद शमोना शहर को 70 रॉकेट धमाके से धहला दिया है सीरिया बॉर्डर पर भी इसराइल को खत्रे के सिगनल मिले हैं अब इसराइल को डर है कि कहीं चौते फ्रंट न खुल जाएं लेकिन बड़ी खबर हमाश शीप सिन्वार की सुरंग से आई है जो बहुत चौकाने वाली है 65 रॉकेट से देहल गया इसराइल किरियाद में आईडिया फट पॉर्टर पर हमला नसरल्ला के कद्यूशा ने मचाया कोहराम सिन्वार के टनल वॉर्यर आक्टिव सिन्वार ने दिखाया नरक शाफ एक घंटे के बीतर 65 रॉकेट धमाके इसराइल का किरियाद शमोना धुआ धुआ हो गया धमाके इस गुल्ला फाइटर्स ने किये दिशाने पर इसराइल का बेस था कत्यूशा रॉकेट की प्रहार से इस गुल्ला ने आईडियप के सैन ने ठिकाने को तभा करने का एनान किया है वह इसराइल ने दावा किया है कि हिस्बूला के रॉकेट अटैक को म्सबूती से जवाब दिया गया है ज्यादतर रॉकेट को हवा में ही तभाकर इसराइल ने आग बुजाने का मिशन भी शुरू कर दिया है इस बुल्ला लडाकों के दागे गए रॉकेट रहाईशी बस्कियों में भी भटे है हालकि किसी भी तरह के जानी या माली नुपसान की खबर अभी तक नहीं आई है मगर इसराइल का क्रोग लिवनान फ्रंट की जगा घजा में दिखने लगा है घजा में जलते रॉकेट की आंदी थमने का नाम नहीं ले रही बारूदी गुबार से ढकी घजा सिटी रह रह कर आग की लप्तों में घिरती है चीप पुकार मचती है और पिर इमारत काला खंडर बनती है जमीन पर टैंक के गोले जलजला ला रहे हैं आसमान से बरस रही मिसाईले मौत बाट रही है हमास लडा के आमने सामने के युद में कहीं टिक नहीं पा रहे मगर जो युद हो रहा है दिखाई दे रहा है ये जंग उतनी भण नहीं असल लडाई जमीन के नीचे शुरू हो चुकी है सुरंग में बैठे हमास के खुंखार पल्टन भीशन पलटवार कर रही है अपने बिलों से निकल कर हमास के स्लीपर सोलजर कैसे कोहरा मचा रहे हैं उसकी बस एक जलक देखिए सुरंग से दबेपाउं निकलते हैं हमास के बम स्कौर्ट इसराइल की फोर्च को परीब जाकर दहलाते हैं सिंवार के आत्म घाती हमलावर इस घातक और विद्बंसक हमले का तोड अब दक नेतन याहू कि सेना तलाश नहीं पाई है हमास के अकेले सुरंग वारियर्स के मुकाबला करने के लिए इसराइल को कितनी ताकत लगानी पड़ लही है उसका सबूत ये वीडियो है इसराइल फोर्स से घिरा हमास का लड़ा का पत्थरों से बनी इमारत में शरन लेकर मैठा था उसे घेडने के लिए एक दरजन से ज्यादा आईडियफ सोल्जर्स ने फाइरिंग की वेजबैंक के हिब्रॉन में ये भिड़न कैमरे में कैप्चर हो रही थी कैई घंटों तक चले शूट आउट में आखिरकार आईडियफ काम्याब रही लेकिन एक अकेले हमास के लड़ाके ने दरजनों जवानों को जोरदा अटक कर दी इसी तरह उत्तरी घजा में इसराइल के हमले में 6 लोगों की मौत का दावा किया गया है जबकि हमास को कोई भी नुकसान नहीं हुआ है शेक जाइड टावर्स इलाके में हुई भीशन लड़ाई में आईडियफ के कैई जवानों को जखमी कर हमास फाइटर्स सुरंग में जाकर आराम से छिप गए तनल बैटल में हमास इसराइल फोर्स पर भारी पड़ रहा है इसकी वज़ा सुरंग में मिल रही इरान और हिजबुला का फुल बैक अप है इसराइल के पूर कैबिनेट मंत्री और सैनने प्रमुक बेनी गैंट्स ने तो नेतनियाहू को ये वार्निंग भी दी है कि सुरंग में बैठे सिन्वार का सपाया लगभग ना मुमकिन है अगर नेतनियाहू सही युद ररनिंदी नहीं बना पार है तो हुने सरेंडर कर देना चाहिए पिन नेतनियाहू लो मवीन शे अखरे 7 अक्तोबर है को लिशतना हम येश लो सफेक शिन्वार ये खुसाल शनागिया लगभग ना चाहिए तमीड हम लो मस्पीक खजक लामोद बालाखथ बिननामी शे अनिख लमप्तिकोद मेरे खबाई हमास चीफ सिन्वार बीते 10 माह से सुरंग में चिपा बैठा है सिन्वार, अमेरिका और इसराइल दोनों को चक्मा दे रहा है आखिर सिन्वार का सर्च उपरेशन इतना लंबा क्यों खिष्टा जा रहा है क्या है अंडरग्राउंड गाजा की हकीकत इसराइली हमलों से बचने के लिए हमास ने पूरे घाजा शहर में सुरंगों का ऐसा जाल बिचाया है कि दुश्मन उनका ज्यादा कुछ बिगाड नहीं पाते है हमास के इस नेटवर्क को घाजा मेट्रो या अंडरग्राउंड घाजा भी कहा जाता है एक वक्त इसराइली एक्सपर्ट्स ने यह अनुमान लगाया था कि पूरे घाजा में सता से 15 फीट से लेकर 200 फीट नीचे तक करीब 300 मील लंबी सुरंगे है हालकि या आंकलन उस वक्त गलत निकला जब आईडिय अपने 1500 से ज्यादा टनल शेफ्ट को घोज निकाला हमास के इसी अंधेरी दुनिया में इसराइल के नागरिकों को बंदक बना कर रखा गया है एक एकर हमास लड़ा के बंदकों को मारते जा रहे हैं जिससे इसराइल में भारी बकेड़ा मचा हुआ है हाल ही में 6 बंदपू की मौत के बाद से प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की मुश्किलें बढ़ गई है देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन से नेतन्याहू जहां बैक फुक पर है वहीं सिन्वार अपनी सुरंग से निकल कर नए हमले की प्लानिंग कर रहा है सिन्वार ने सभी सुरंगों के दर्वाजों को धमाके का ट्रगर बना दिया है हमाज के अंडरगराउं नेटवर्क एक अरप डॉलर से ज्यादा कर्च करके अपग्रेट किया गया है सुरंग के एंट्री पॉइंट को ऐसे बनाया गया है कि बाहर से छूते ही जोरदार दमाके होने लगते है GPS सिस्टम और रोबोट से उपरेट होने वाला ये सिस्टम विसाइल हमले को भी नाकाम कर देता है हमास की सभी सुरंगे घजा पट्टी की गनी अबादी वाले शहरी इलाकों में बनाई गई है यहां अमनागरिक और रहतिहासिक स्थाल है हमास की रननीती भी इलाके पर कब्जा करने या हमलावर को हराने की नहीं है सिन्वाद की स्ट्राटीजी कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुँचाने की है जिसके लिए वो इसराइली सेनाओ की पकड़ से खुद को दूर रखने के लिए अपना भेश बदल कर घुले आम घूंता भी देखा गया है बहिनाओं के कपड़े में घजा की गलियों में घूंचुके सिन्वाद को आईडियफ सूल्जर्स पहचान भी नहीं पाये थे इसराइल के लिए हमास की सुरंग जाल को भीर पाना भी आसान नहीं है आईडियफ की गहरी सुरंगों और बंकरों को बरबाद करने के लिए खास तरह से भी स्पोर्ट करने की जरूरत पड़ती है इस तरह की लडाई में सबसे बड़ी चुनौती सुरंगों को खोजने में लगती है और फिर उसे तबहा करने में लगती है जिसमें अच्छा खासा वक लगता है इसी फासले को हमास रडाके अपने हक में इस्तिमाल करते है वार्जोन में हमास चीफ सिन्वार भले ही रौब जमा रहा है लेकिन अमेरिका ने सिन्वार को उल्टा टांगने का एक्शन ले लिया है अमेरिका ने इसराइल पर साथ अक्तुबर को हमास की ओर से किये गए नरसंगार के आरोपों की घोशना की है इसराइल में 7 अक्तुबर 2023 कुवे नरसंगार के केस में हमास चीफ यहिया सिन्वार, पूर्व हमास चीफ इसमाईल हानिय, मारवा ईसा, खालिद मशाल, मुहम्मद अलमसरी और अली बराका के खिलाफ आपरादी का रोप तै कर दिये गए हैं सिन्वार के खिलाफ न्यू यॉयॉक की अदालत में सक्त फैसला सुनाए गया है Today, the Justice Department unsealed charges against Yahya Sinwar and other senior leaders of Hamas for financing and directing a decades-long campaign to murder American citizens and endanger the security of the United States. As outlined in our complaint, those defendants, armed with weapons, political support and funding from the government of Iran and support from Hezbollah have led Hamas' efforts to destroy the state of Israel and murder civilians in support of that aim. America में हमास की टॉप लीडर्शिप पर कानूनी हंटर चलानी की तैयारी है लेकिन सूपर पावर, हमास कमांडों तक कभी पहुच पाएगा भी पिलाल इसके कोई असान नहीं दिक रहे इरान के समर्थन से हमास फिर से ताकतवर बन चुका है इरानी हत्यारों से हमास के लड़ाके तुलकरम और वेजब बैंक में आईडियेफ कोच छका रहे हैं रफा फरंट पर हिजबुल्ला के फुल सपोर्ट ने भी हमास लड़ाकों में नई जान फुग दी है आईडियेफ को सबसे बड़ा खत्रा फिलहाल लेबनान फरंट पर है जहां नसरल्ला ब्रिगेड भेंकर पलटबार शुरू कर चुकी है अपने टॉप कमांडरों के खात्मे से बौकलाए हिजबुल्ला फाइटर इसराइल में खुषकर बड़े हमले की प्लानिंग में है उफिया रिपोर्ट्स में दावा तो यहां तक किया गया है कि हिजबुल्ला फाइटर गाजा की सुरंग में बेस बना कर हमास के साथ जॉइन्ट अटैक को अन्जाम दे सकते है इसका पता सीरिया बौर्डर पर गुलान हाइट्स बेस पर हुई एक घुसपैट से चला है यहां IDF ने बौर्डर पर घुसपैट कर रहे एक संदिक्त का खात्मा किया है इसराइल की बार के करीब कई दिनों से काफी हलचल देखी जा रही है IDF की वार्णिंग के बाद भी जब एक संदिक्त ने बार पार करने की कोशिश की तो उसे धेर कर दिया गया इससे साफ हो गया है कि इसराइल को अब सीरिया फ्रंट पर भी ऐलर्ट मोड में रहना होगा सीरिया रूट का इस्तिमाल हिजबुला या फिर कोई भी मिलिशिया गुट आसानी से करके इसराइल को देहला सकता है